पता नहीं कैसे कैसे करके मैंने हिम्मत जुटाई है वीडियो बनाने की, नहीं हो रहा था यार। जब से टोनी खान का वो ट्वीट देखा है ना, मतलब जान निकल गई यार निप्पल से। <laughs> नहीं नहीं, क्या डायलॉग है वो बस्सी का कि निप्पल से रूह निकल गई भाई। ऑल्सो वीडियो शुरू होने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, सिंस आज संडे है और वो सीरीज अभी अभी शुरू हुई है, तो मैं सोच रहा हूँ कि आज एक संडे एपिसोड भी दे ही देते हैं। पहले तो मैंने सोचा था सिर्फ मंडे से फ्राइडे होगा, लेकिन नहीं, आज संडे सात बजे आएगी वो स्पेशल एक मिनट वाली वीडियो। नाम अभी तक नहीं सोचा, समझ में नहीं आ रहा क्या नाम रखूं। तो यस, जमा चैंपियंस ऑफ द वर्ल्ड, मैं हूं 3dxchetan। भूलने की कोशिश करेंगे और साथ ही साथ आज काफी चीजों के बारे में बात करेंगे, स्पेशली यूनिफाइड टाइटल्स के बारे में। उसके पहले यार देखो, विंस रूसो ने क्या चीज बताई, वो लाइक विंस रूसो सेड कि यार मेरे को ऐसा लगने लगा है कि seth rollins और becky lynch को किसी चीज की पनिशमेंट मिल रही है। ये मतलब ये टिपिकल फैंस का रिएक्शन होता है ना, तो कि, मतलब देखो आपको हर चीज़ में कमी निकालनी होती है, मतलब जहाँ पे कमी दिख रही है ठीक है निकाल लो, बट आप अगर आप घुस के निकालोगे तो भाई फिर तो हर जगह कमी दिख ही जाएगी। And these, these fans can not believe कि यार एक ऐसा मैच जिसमें दो सुपरस्टार है उसमें दूसरा सुपरस्टार हार कैसे गया, वो उनके लिए आउट ऑफ द वर्ल्ड वाली चीज़ हो जाती है। एंड they are like कि जिस तरह से wrestlemania में seth rollins को ट्रीट किया गया, becky lynch को ट्रीट किया गया, उनका मानना है कि इसी वजह से शायद से उनको कोई पनिशमेंट मिल रही है और वो भी उन्हें बिना बताए। पता नहीं किस चीज़ की पनिशमेंट है, ये भी रीज़न नहीं बताया। एटलीस्ट रीज़न बताता तो हमारे पास बिलीव करने के लिए कुछ तो होता। बट ये है कि अब अ-, आपने डब्ल्यू सी डब्ल्यू नाइट्रो पे खेला हुआ है तो इसका मतलब है कि हम सबको आपकी बात माननी पड़ेगी कि हाँ हो सकता है कि पनिशमेंट मिल ही रही हो। बट सही है यार, देखो अगर आप seth rollins के फैंस हो जो कि काफ़ी सारे हैं, और अगर आप वो चीज़ उनकी सुनोगे तो आप भी इफेक्ट होगे। तो लाइक इनका ऐसे ही है भाई, धीरे धीरे आपको कब्जे में करते हैं। फिर लाइक एक ऐसा टाइम आएगा जब ये आपके सुपरस्टार्स के लिए ये बता देंगे कि देखो आपके सुपरस्टार को कैसे wwe यूज़ नहीं कर रही, फिर ये आपको ये बता देंगे कि किस तरह से wwe you know बेकार है, फिर किस तरह से आप शिफ्ट होने लग जाओगे। भाई साहब बहुत बड़ा चक्रव्यूह है। ऑल्सो randy orton ने रिसेंटली एक इंटरव्यू के दौरान ये बताया कि किस तरह से वो डैनियल ब्रायन को मिस करते हैं और कहा कि I wish he was still here, well don't worry he will come back soon. Like इतना जल्दी क्या है Randy Orton. And I know कि मिस करना बनता भी है, क्योंकि जो डैनियल ब्रायन की एक, एक, एक मैसिव पॉपुलैरिटी जो आई थी उसका बड़ा हिस्सा randy orton भी रहे, जो वो राइवलरी हुई थी। इनफैक्ट randy orton का जो रिसेंट हील टर्न रहा है, I think उसमें one of the best stint वो तभी आया था जब वो ब्रायन के साथ था, तो ऑफ कोर्स यार बनता भी है। And Daniel Bryan is that guy जो कि लाइक हर कोई चाहता है कि वो उनकी प्रमोशन में हो, तो ऑफ कोर्स मिस करना बनता है। Also Gunther, Gunther formerly known as Walter, तो उन्होंने wrestling इंक नाम की वेबसाइट को इंटरव्यू देते, देते हुए पता है क्या बताया कि अगर उसका ओरिजिनली नाम मतलब एनएक्सटी यूके एनएक्सटी के दौरान अगर गुंथर नाम होता और फिर बाद में अगर वो वॉल्टर में चेंज होता तो भी लोग करते कंप्लेन, तो भी लोग कंप्लेन करने वाले थे। एंड I am like कि यार बंदा तो सही है, क्योंकि जो मेन दिक्कत है वो हमें नाम से थोड़ी है कि नाम कितना बेकार है। हम मतलब आप ध्यान से सोचोगे तो हमें दिक्कत इस चीज़ से होती है कि हम जिस चीज़ से यूज टू थे अचानक से वो चेंज कैसे हो गई। अभी आधे लोगों को तो याद भी नहीं रहा होगा कि mad cap moss mad cap moss नहीं बल्कि रेडिक मॉस हुआ करता था। अभी लगता है कि यार रेडिक मॉस क्यों भाई, मैड कैप मॉस ही तो ठीक है। बट उस टाइम पे हमें कैसा लगा था कि है क्या नाम हो गया। भाई it's just all about कि यार हम लोग पता है आजकल टिकटॉक वाली दुनिया में है जहाँ पे पंद्रह सेकंड के अंदर हमें सेटिस्फैक्शन चाहिए, और, और ऐसी सिचुएशन में हम लोग कुछ भी सेंसिबल एक्सपेक्ट कर ही क्या सकते हैं यार। हर छोटी से छोटी चीज में हमको चीजें निकालनी है। बढ़िया, I definitely agree with Walter और Gunther, and I liked how कि किस तरह से जिस बंदे के लिए कहा जा रहा है वही बंदा सामने से आके बोल रहा है। तो सोच लो कि यार फैंस किस एक्सटेंट तक जा सकते हैं कि सुपरस्टार को आके बोलना पड़ रहा है कि भैया मैं अपने नाम से खुश हूँ, भैया तुम क्यों परेशान कर रहे हो यार, मेरे को लड़ने दो। Now we can talk about unifying championships, जहां पर यार world championship, universal championship unified हो गई। Roman Reigns की नजर है कि भैया टैग टीम चैंपियनशिप भी यूनिफाई कर लो। वो दिन दूर नहीं है कि जब एनएक्सटी में जाकर भी कब्जा करने की कोशिश करेंगे Roman Reigns. ओ भाई साहब, वहां पर तो ब्रॉन ब्रेकर भी है। तो लाइक हम तो सोच रहे थे कि ब्रॉन ब्रेकर Roman Reigns को हराएगा, कहीं पता चले Roman Reigns ब्रॉन ब्रेकर को हरा के सारी चैंपियनशिप ने कैप्चर कर ले। खैर इतनी नौबत तो नहीं आने वाली, बट टैग टीम चैंपियनशिप से एक ऐसी चैंपियनशिप है जिसको पर्सनली मैं चाहता हूँ कि भैया कुछ हो ना हो, लेकिन ये तो यूनिफाई हो जाए। इतनी सारी चैंपियनशिप्स रखने का क्या हलवा करेंगे हम भाई। एनएक्सटी की tag team championship, NXT UK tag team championship और SmackDown Raw tag team championship, women's tag team championship, और अगर आप एईडब्ल्यू भी देखते हो तो फिर आपको उधर की टैग टीम चैंपियनशिप देखनी पड़ती है। मतलब इतनी सारी टैग टीम चैंपियनशिप्स क्यों है दुनिया में? क्या एक दो वर्ल्ड चैंपियनशिप नहीं हो सकते क्या? और अगर एक ही टैग टीम चैंपियनशिप रहेगी ना तो मेरे को ऐसा लगता है कि हमें जो वैरायटी है ना टैग टीम wrestling की राइवलरी में वो भी ज़्यादा देखने को मिलेगी। मतलब हमें क्या ही देखने को मिल रहा था यार, ऊसोस और न्यू डे कभी कभी हो जाता था पिछली बार, या, या फिर कोई रैंडम टैग टीम बनानी पड़ी उन्हें जैसे जिगलर और रूड की। तो उससे अच्छा करने से अच्छा है ना कि भाई आप एक, एक ही चैंपियनशिप रखो, रॉ और स्मैकडाउन में जा सके। Bro like most people are against draft, but I am definitely with the draft closing. मतलब मैं सही में चाहता हूँ कि जो ड्राफ्ट वाली सिचुएशन है अब ये बंद हो जाए भाई, बहुत हो गया, मतलब ठीक है दूर से देखने में ही अच्छा लगता है, लेकिन जब आपके साथ हो रहा होता है ना तब आपको पता चलता है कि अरे यार बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज मिस भी तो हो रही हैं। तो ऐसे में मेरे को लगता है कि ड्राफ्ट चीजें खत्म हो जानी चाहिए, एंड अगर उसका जो पहला कदम अगर यूनिफाइंग से है तो बहुत बढ़िया। हाउएवर एक चीज है कि यार Roman Reigns ने ना नई चैंपियनशिप्स इंट्रोड्यूस नहीं करी, which means कि हमें एक होती हुई तो अभी तो दिखने वाली है नहीं, अनटिल अनलेस ये हो कि कोई दूसरा सुपरस्टार जीते और वो यूनिफाई कर दे तो, तो हम कुछ नहीं कह सकते। बट अभी के लिए तो ऐसा कुछ रूल लग नहीं रहा है। अभी के लिए ऐसा हो सकता है कि दोनों चैंपियनशिप्स एक साथ डिफेंड होंगी, because I don't think so कि Roman Reigns दो दो मैच लड़ने वाले हैं। सो अगर कोई अगला सुपरस्टार लड़ेगा तो I think वो दो दो बार डिफेंड करके चैंपियनशिप्स हार सकता है, और अगर ऐसा हुआ तो इसका ये मतलब है कि ड्राफ्ट बंद होने वाला नहीं है। अभी पता है क्या लाइक एक डच मेंटल करके जो उसके साथ आता था ना जैक स्वैगर के साथ जेब कॉल्टर, तो उसने क्या बताया कि Randy Orton should be the guy जो कि Roman Reigns के साथ लड़ना चाहिए। And I kind of like the idea जिस तरह से लाइक ऊसोस को भेज रहे हैं Roman Reigns Randy Orton और आरके ब्रो को हरवाने के लिए, और अगर वहां से रैंडी वर्सेस रोमन एक ऐसी राइवलरी जो कि हमने देखी ही नहीं है। अब आप कहोगे देखी तो थी भाई, वो कब की बात कर रहे हो आप यार, और वो भी एक दो मैच ही थे मुझे लग रहा है। Roman Reigns versus Randy Orton is a rivalry जो कि लाइक लिटरली होनी चाहिए इस समय, भयंकर वाली। Randy Orton is face, Roman Reigns is heel. However ये तो एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ऐसा साइड चेंजेस होंगी, बट स्टिल लाइक इन दोनों के बीच हमको पता है मैसिव मैचेस देखने को मिल सकते हैं। And when we say unifying titles है Roman Reigns के पास, यूनिफाइंग का और किस किस के साथ रिलेशनशिप रहा है, ओहो Randy Orton के साथ। तो Randy Orton एक बार फिर से दो दो चैंपियनशिप के साथ, भाई मैं तो ये डेफिनेटली देखना चाहूंगा। तो मैं भी डेफिनेटली इस चीज के सपोर्ट में हूँ कि अगर Randy Orton versus Roman Reigns हुआ, I think वो ब्लॉकबस्टर राइवलरी बन सकती है इस साल की। तो ये अगर ऊसोस को भेज रहे हो तो प्लीज इस तरह से भेजो कि हमें एक रैंडी वर्सेस रोमन देखने को मिल ही जाए। और रही बात यूनिफाइंग चैंपियनशिप की, I am definitely with the thing कि यार ड्राफ्ट बंद हो जाए। I know कि काफी लोग डिसएग्री करेंगे, हो सकता है कि इस पे सेवेंटी थर्टी का आए, सेवेंटी लोग कहेंगे कि अरे यार नहीं ड्राफ्ट बंद नहीं होना चाहिए, थर्टी लोग कहेंगे कि बंद होना चाहिए, और मैं थर्टी परसेंट वालों में से एक हूँ और मैं खुश हूँ। और, और मैं वो बंदा हूँ कि अगर ड्राफ्ट खत्म होने के बाद पहले दो शो जो है वो मुझे पसंद नहीं आए तो मैं ड्राफ्ट की दोबारा से डिमांड भी कर दूंगा। <laughs> But anyways, that is it for this video. Definitely comments में लिखकर बताना who do you think कि Roman Reigns का अगला अपोनेंट होना चाहिए। Do you think Cody, Seth Rollins या फिर Randy Orton is a great idea? Comments में लिखो, और अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल सब्सक्राइब करो।
wrestling फैंस को पास बुलाया, मीठे शब्दों से सबका दिल था चुराया, अपने नाम का सच टम था बनाया, दो लाख का इसने परिवार था जुटाया। पर समय की मार है ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।